मिनी ट्रेक्टर आज आपको नदी क्रास करना पड़ेगा बहुत बड़ी नदी चलो चलते हैं और उस नदी के उस पार जाना है और अपने सांथियों को लेकर के आना है ट्रेक्टर चलो नदी के उस पार अगर आप नहीं जा पाए तो गड़बड हो जाएगा ए नदी आ गय या देखो ट्रेक्टर इस तरह कूदनेक थोड़ी बोला था इसको उठाना पड़ेगा अराम अराम से उतारने के लिए बोला था तो कूद गया आजाओ आगे आगे से रास्ता है ट्रेक्टर और आगे आज़ो बिट्टा अगे आओ ये रास्ता है निकल आओ ट्रॉली में पानी भी भर गया है वाँ ये देखो ट्रॉली में पानी फुल है और ये ड्राइवर हमारे गिर गया था बेचारा कुछ हुआ तो नहीं है ड्राइवर आपको कुछ नहीं हुआ है ड्राइवर को अब नदी के उस पार हम आ गए है नदी क्रास हो गए अब ट्रेक्टर का जो ड्राइवर है उनका साथी इधर फसे हुए है उनको बैठा करके ट्रोली में ले चलना है घर बास रुख जाओ पानी के अंदार बहुत सारे स्पाइडर मैन फसे हुए है उनको तुरंद बचाना है थोड़ी से और बांकी है आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको अब हम पहुँशने वाले हैं फिर से हमको नदी में घुसे गड़ना पड़ेगा ट्रेक्टर को बचाओ बचाओ कोई है बचाओ हमको कोई है बचाओ देखो यह लोग चिला रहे हैं बच्चो यह तीनों लोग पानी के अंदर फसे हुए हैं यह देखो इनको बचाने के लिए हम यहां आए हैं ट्रेक्टर चलो पानी के अंदर और उनको बैठा करके ट्रॉली में लानना है अराम अराम से ले चलना ट्रेक्टर फल्टाना मत जाने दो जाने दो जाने दो वा और आगे चलो थोड़ा चलो ट्रेक्टर अब बैक करो पीछे साइड बैक करो ट्रॉली निकाल दिये यार करना पड़ेगे इसको फिर से ट्रेक्टर कीचन में कहीं फंस न जाए चलो पीछे बैक करो वाँ जाने दो जाने दो बच्चों के पास जाने दो जाने दो और जाने दो बास पहुंच गए चलो फटा फट बैट जाओ चलो ट्रोली में बैट जाओ ट्रेक्टर आया है बचाने आप लोगों को चले आप तो बैठ गए हैं और तुम दोनों आओ बैठो जल्दी से और नहीं डूब जाओगे पानी में कोई बचाने नहीं आएगा आपको तिनों तुम यहाँ बैठ जाओ बास ट्रेक्टर जल्दी से चलो और नहीं तूफान आएगा तो फिर से इनको डुबा देगा चलो जोर से स्टार्ट करो ट्रॉली को मत पल्टा ना ट्रॉली पल्टेगा तो विचारे मर जाएंगे जाने दो जाने दो ये बच गए तीनों बच्चे को बचा लाया हमारा से मिनी ट्रेक्टर का ड्राईवार मा तो तो मोट या। तुम लोग TRAKत ओंण दो क्या कर दो स्पाइडर मायन की ते तरह पानी के अंदर फस गयाथा ना वह तो फिर मिनी ट्रेक्टर गया था बचाने बचाने के लिए गया था तुम लोगों को काउन बचाएगा बच गए अपने आप बच जाओगी कैसे निकल जाओगी इसके अंदर पता है बहुत बड़े-बड़े मगर हैं देखो कि बहुत बड़ा नदी है देखो बहुत गहरा पानी है इसके अंदर मगर रहता है और बड़े-बड़े सांप और मचली भी है जेबू पैर हटाओ ये तो नहीं दरता यार क्यों छोटू नहीं दरता सांप से और मगर से अजिगर से लाते-लाते मारोगे मगर मच्च को मर जाएगा ओ आएगा इस तरह आएगा पानी में ठीक और इस तरह ऐसे अपने मुंडी को हिलाते हिलाते दबी साथ में चुपए चुपए इस तरह पकड़ेगा पैर को और इस तरह खींचेगा और पानी के अंदर इस तरह ले जाएगा फिर गहरे पानी में लेके तुमको अपने घर के अंदर घुसेड लेगा तो कैसे बचोगे कैसे निकल जाओगे पानी के अंदर थोड़ी तुमको छोड़ेगा रसी से बांद देगा तो कौन बचाएगा मंगर मच जब सो जाएगा तो चुपपश भाग जाओगे चलो मंगर मच को ढूणते हैं ठीक पानी में ढूणे मंगर मच आ जाओ जैबू तुमको चैलेंज किया है बोलता है मैं मंगर मच से नहीं डरता हूं कहा हो मंगर मच जल्दी से आओ मैं तो इधर हूं ओरी बाप रे जिसके अंदर घुसा हुआ अभी अब आज आ रहा था रूको दिखाता हूं देखो बच्चो यहां पास मंगर मच देखो यहां पास है देखो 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 किस तरह कर रहा है कहां है जैबू मेरे को बुला रहा था नहीं मगरमाच जैबू आपको पताए क्यों बुलाया है मीठे मीठे गुलाब जामुन खवाने के लिए आप नराज मत होना जाओ मंगरमाच अपने घर चले जाओ ठीक है मजाराओं चला गया यह चला गया मंगरमाच जाओ मंगरमाच इधर मत आना क्या बोल रहे हो अब ना बुलाना आप चला गया अब आएगा तुमको उठा ले जाएगा अब ना बुलाना ठीक है क्या करोगे बुलाओ तो मुझे कान बुलाया मैं रिक फंसा रहे हो यार मैं थोड़ी बुलाया हूं मिनी ट्रेक्टर घर पहुंचने वाला है इन तीनों बच्चों को बचा लिया है हमारा मिनी ट्रेक्टर कितना सिंदर है पानी के अंदर घुस गया था और इनको बचा करके ले आया बताओ किना अच्छा ट्रेक्टर है ब्रेक्ट मार दो हम पहुंच गए घर चलो तीनों बच्चे उतर जाओ अपने सुतरो चलो आज बस उतारे देता हूं कल से अपने से उतर के धर बैठ जाना अराम से ठीक है ठीक बच्चो अब मिलते हैं अगली वीडियो में जै स्री राम